पूर्ण आहुति भंडारे के साथ भागवत कथा का समापन। कथा स्थल पर एक कन्या विवाह पुरोहित परिवार के द्वारा किया जा रहा है। अमूल पठा में आयोजित श्रीमद् भागवत कथा के कल अंतिम दिन सुदामा चरित्र और परीक्षित मोक्ष कथा के साथ पूरी हुई। आज पूर्णाहुति और भंडारे के साथ कथा का समापन हुआ। भंडारा दोपहर एक बजे से शुरू हुआ। उससे पहले हवन पूजन कर समिति के लोगों ने पूर्ण आहुति दी। कथा व्यास सुशील कुमार शास्त्री जी महाराज खड़ीचा वालों के द्वारा ये किया जा रहा था। बीती 18 जनवरी से कलश एवं शोभा यात्रा के साथ भागवत कथा का आयोजन किया गया। इसमें भगवान विष्णु के सभी अवतारों को कथा को संक्षिप्त रूप से कथा व्यास सुशील कुमार शास्त्री खड़ीचा वालों के द्वारा महाराज के द्वारा भक्तों को बताई। वहीं कृष्ण जन्मोत्सव और होली उत्सव भी कथा स्थल पर धूमधाम से मनाया गया। कल अंतिम दिन विवाह चरित्र और सुदामा चरित्र परीक्षित मोक्ष की कथा सुनकर वहां मौजूद भक्तगण भावुक हो उठे। कथा के आखिर में होली उत्सव भी मनाया गया और कथा को विश्राम दिया गया। वहीं आज सुबह कथा स्थल अमूल पठा पुलिस चौकी के पास रखी वाले खेत मैदान में यज्ञ का आयोजन किया गया। इसमें यजमान रामेश्वर दयाल शर्मा पुरोहित परिवार सहित सपत्नीक यज्ञ में पूर्णाहुति दी। इसके बाद विशाल भंडारे का आयोजन कथा प्रांगण में किया गया, जो दोपहर से प्रारंभ होकर देर रात तक चलेगा। पुरोहित परिवार के द्वारा अमूल पठा में भागवत कथा स्थल पर एक गरीब परिवार की कन्या का विवाह किया जा रहा है, जहां पर पुरोहित परिवार के द्वारा विवाह में पूरी व्यवस्था की गई है। उन्हीं के द्वारा टीका दिया गया है। कन्यादान लड़की के पिता के द्वारा लिया गया है। वहीं पुरोहित परिवार के द्वारा बारातियों का स्वागत भी किया गया।